जब भी बिजनस की बात आती है तो लोग धेर सारे ओप्शन्स आपको देते हैं ये कर लो वो कर लो इसमें फायदा इसमें नुकसान लेकिन कभी आपने पेट्रोल डीजल के बारे में सुना है यानि पेट्रोल पम के बारे में शायद नहीं शायद हाँ थोड़ा अंदाजा ह है थोड़ा आइडिया है चले कोई बात नहीं आपके सारे सवालों का जवाब आपको मिलेगा आज इस वीडियो में हमारी रोजमर्रा की जरूरतों में शामिल बहुत सी चीजों में पेट्रोल डीजल भी शामिल है क्योंकि ट्रावल करने के लिए गाड़ी में पेट्रोल ह स्टेशन खोलना एक बहुत अच्छा बिजनस ओप्शन साबित हो सकता है पिलहाल इंडिया में लगबग 66,408 यानि की 66,408 पेट्रोल पंप्स हैं जर्में से जादा तर गोर्मेंट सेक्टर में हैं जैसे इंजियन ओईल कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानि की IOCL भारत पेट् कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानि की HPCL और कुछ प्राइविट सेक्टर में भी है जिसे रिलाइंस इंडस्ट्री लिमिटेड नियारा एनरजी यानि की पहले SR ओयल और रॉयल डच शेल तो अब यहां पर खास बात यह है कि अब सरकार ने पेट्रोल पंप खोलने से से पता होना चाहिए इसी लिए क्विक सपोर्ट इस वीडियो में आपके लिए पेट्रोल पंप स्टेशन खोलने से जुड़ी सभी जरूरी इंपुमेशन लेकर आया है ताकि आप इस बारे में पूरी जानकारी पासके तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं पेट्रो स्टेप के लिए एलिजबल होता है पींट्रोल पंप खोलने का लाईसेंस लेने की में क्या-क्या कंडिशन्स है आये जानते हैं पैट्रोल पंप खोलने के लिए अपलाई करने वाले कैंडिडेट का इंडियन сторटिजन होना जरूरी है अप्लीकेंट की एज 21 से 55 साल के पास होना ज़रूरी है, अगर एप्लिकेंट शहर में पेट्रोल पं झोलना चाहता हो, तो उसका ग्रेजवेट अज़रूरी है, अगर एप्लिकेंट फ्रीडम फाइटर हो, तो उन पर minimum qualification का ये criteria लागू नहीं होता है। इस first step की सारी conditions को पूरा करने वाले applicant second step पर पहुँचते हैं। Second step को clear करने के लिए कौन-कौन सी conditions और requirements होती हैं, आईए जानते हैं। Second step, minimum fund requirement. खुद का petrol pump खोलने वाला applicant, अगर rural areas में petrol pump खोलना चाहता हो, तो कम से कम 12,00,00 रुपए का fund चाहिए। लेकिन अगर petrol pump urban areas में खोला जाना हो, तो कम से कम 25,00,00 रुपए का fund होना जरूरी है। ये fund cash और jewelry के अलावा bonds, mutual funds, national saving certificate जैसी कई forms में हो सकता है। Land requirement के अगर बात करें तो petrol pump खोलने के लिए land की requirement एक बहुत ही important point होता है। और petrol pump dealers का selection करने में ये criteria बहुत important होता है। इसके लिए applicant के पास petrol pump खोलने के लिए खुद की जमीन होनी चाहिए। या फिर minimum time period के लिए land lease पर ली गई होनी चाहिए। लेंड की location भी बहुत matter करती है। क्योंकि generally oil companies, state highway, national highways और busy market areas में petrol pump open करना ही prefer करती है। इसलिए जमीन की location perfect होनी भी जरूरी है। वैसे petrol pump खोलने के लिए highway पर 800 से 1200 square meter लेंड की जरूरत होती है। इस बात का ध्यान रखे। और आगे अगर हम application piece की बात करें, तो petrol pump खोलने के लिए regular retail outlets के लिए application piece एक हजार रुपए होती है। जबकि rural retail outlets के लिए 100 रुपए होती है। SCST category के candidates को इसमें 50% याने की 50% concession भी मिल सकता है। अगर petrol pump के लिए required land dealer की हो, तो applicant को regular retail outlets के लिए 15 रुपए non-refundable fix fee जमा करानी होती है। और rural retail outlets के लिए ये amount 5 रुपए होता है। ये fees demand draft के रूप में जमा कराई जाती है और ये non-refundable होती है। इसे यहाँ पर एक और important बात जानना बहुत सरूरी है कि एक applicant के वल एक ही location के लिए apply कर सकता है। application fees जमा कराने के अलावा license fees भी submit करनी होती है। और अब ये जानने के बारी है कि petrol pump dealership पाने के लिए कैसे apply किया जाए। आइए जानते हैं। सबसे पहले applicant को oil marketing company के website पर publish ad को check करना होगा। ये ad newspaper में भी देखे जा सकते हैं। इसके बाद petrol pump खोलने के लिए जरूरी license के लिए online apply करना होगा। इसके बाद oil company lottery system से winner applicant का नाम announce कर देगी। और eligible candidate को इस से related सभी document submit करने होगे। license मिलने के बाद applicant को GST pay करने के लिए register करना होगा और अपने petrol pump के नाम का current account open करना होगा। भले ही petrol pump खोलने का ये procedure बहुत easy नहीं है। लेकिन एक बाद license मिल जाने के बाद इस business में इसको बहुत अच्छा है। और अब तो इसकी रहा आसान हो गई है। क्योंकि पहले license पाने के लिए एक company को petroleum field में 2000 करोड रुपे invest करने होते थे। जबकि आज minimum net worth 250 करोड वाली company भी license के लिए apply कर सकती है। इसी लिए इस business में उतरने का ये golden chance है। और अगर आप petrol pump खोलने से जुड़ी सारी conditions को पूरा कर सकते हैं, तो आप इस मौके का फायदा उठा सकते हैं और petrol pump के owner बन सकते हैं। तो दोस्तों, quick support को पूरी उम्मीद है कि petrol pump खोलने से जुड़ी ये important information आपके लिए useful होगी। आगे भी ऐसी ही innovative और interesting जानकारिया लेने के लिए हमारी चैनल को subscribe करके bell icon को प्रेस करना बिलकुल न भूले। ताकि हर नई और innovative जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचें। तो मिलते हैं बहुत जल्दी ही, फिलाल के लिए धन्यवाद।